जमाना गुजर जाता है पर अपने साथ जुड़े हुए लोगों को भी ले जाता है बात है सन 1989 के गोल्डन एराकी कैब्रे डांसर और अभीनेत्री हेलन अपना आखरी डांस की शूटिंग महभूब स्टूडियो में कर रही थी पर उसी स्टूडियो के दूसरे कोने में एक नव्यूवक लड़की अपना पहला कैब्रे डांस का शूट कर रही थी एक स्थान पर किसी का जमाना खत्म हुआ तो किसी का शुरू हुआ वो थी असी के दशक की मशूर डांसर कलपना आयर मैं हूँ अनामिका और स्वागत है आपका अपने चैनल में जिसे कहते हैं उने मिस वोल्ड समारों में भारत का प्रती निदित्व भी किया था पर क्या कलपना अयर पच्पन से इदनी हो नार थी तो चलिए इनकी कहानी की शुरुआत पच्पन से करते हैं तुम्ही ध्यान रखना चाहिए तुम इस घर के रहमो करम पर हो अहसान मानने की बज़य उल्टा हुशम चलाना चाहते हो मुफ्त में अच्छा खाने को मिल रहा है अगर इस घर का सहरा ना होता तो तुम सदकों पर भीक बांगते फिरती या फिर अपना बदन नुचवाती होता अभी पती पत्नी के बीच दिवार बनने के बज़ाए अपनी अउकात पैचानो मेरे पत्नी के दौलत पर नजर गळाने के बज़ाए अपनी हैसियत के अंदर रहना सीखो क्या कोई और तुम्हारी दिल को भाग गई है क्या मैं तुम्हारी दिल से उतर गई हूं कानता तुम नुजे खलाट समझ रही हो यह बी नहीं वो भी नहीं तो बात क्या है भगवान के लिए मेरी तपस्या भंग मत जो मा अच्छा, आज मैं भी देखे, तुम्हारे सब और अपनी प्यास की सीमा, देखते हो रिशी विश्वामित्र जीते हैं, या भिर्म बेट का दोस्तों, कलपना जी का जन दक्षिन भारतिय ब्राह्मन परिवार में 17 अप्रेल 1956 को हुआ था उनका परिवार मिडल प्रास्थिती में था, उन्हें अन्य भाई बहने भी थी, कहा जाता है कलपना कमाने लगी तब पूरे परिवार के जिम्मधारी कलपना पर थी फिल्म जगत से उनके परिवार का कोई संबंध नहीं था, पर कलपना बचपन से नृत्त कला में पारंगत थी हालाकि उन्होंने कभी भी नृत्त का प्रशिक्षन नहीं लिया था, पर इस बात के विपरित, जब वो डांस किया करती थी, तब सब के होश उड़ जाते थे महले में होने वाले सारंब और प्रतियोगिता में कलपना सेह बाग लेती एक दिन स्टार गायक मुकेश साहब के मित्र, जो खुद कोरियोग्राफर थे, वो कलपना के स्कूल आए, वहां उन्होंने कलपना को नृत्त करते हुए देखा कलपना के इस कला से वो बहुत प्रभावित हुए और तुरंध ही उन्होंने कलपना की माँ से बात की कलपना के माताजी से उन्होंने कहा, मैं आपकी बेटी को मुकेश साहब से मिलवाना चाहता हूँ ये सुनकर मा और कलपना दोनों खुश हो गई कलपना ने सोचा कि इतने बड़े सिंगर से उनकी मुलाकात होने जा रही है, इस मौके को मैं क्यों जाने दूँ तो फिर इस तरह वो मुकेश साहब के ग्रूप में शामिल होई, उस जमाने में बड़े बड़े सिंगर्स लाइफ शोज आयोजित किया करते थे, जहां मुकेश जैसे सिंगर्स गाना गाते थे और डांसर्स जान्स करते थे मुकेश साहब के साथ कल्पना अलग-अलग शेहरों में जाने लगी, पर 1973 में वो सबसे पहले विदेश अमेरिका गई वहां से लोटने के बाद कल्पना ने अन्य बड़े सिंगर्स के साथ काम करना शुरू किया, उनमें मनना दे किशोर कुमार मुहमद रफी जैसे नामी हस्तिया हैं जब वो किशोर आवस्था में थी, तब भी उन पर घर की जबाबधारी थी, घर संभालते हुए वो डांस किया करती थी काम की तलाश करते हुए वो मॉडलिंग शेत्र और एडवर्टाइजमिंट से जुड़ गई उनकी खुपसूरती और अद्भुत कला के बतालत वो ब्यूटी कॉंटेस के लिए चुनी गई और मध्यम वर्ग से आई कलपना आयर बन गई मिस इंडिया इसके बाद उन्होंने मिस वर्ल्ड कॉंपटेशन में भारत का नेत्रुत्व करते हुए टॉप 15 उमीदवारों में जगह भी बनाई एक इंटर्विव में कलपना जी बताती है हमें तो बस काम की तलाश होती थी कम चीजों के अधार पर हमने काफी उचाईया नापी है आज की दुनिया एकदम बदल चुकी है हमारे जमाने में ऐसा कुछ नहीं था 1978 के साल में जब मैं मिस इंडिया बनी तब भी हम आम नागरिक ही थे कोई इगो घमन नहीं होता था जब मिस वर्ल्ड के लिए मैं विदेश जा रही थी तब मेरे पास जरूरत मन वस्तुएं भी नहीं थी हम दूसरों से मांगते थे पर आज का समय एकदम बदल चुका है मिस वर्ल्ड के दौरान उन्हें अपनी जिंदगी की पहली फिल्म में काम करने का मौका मिला राज्ष्री प्रडक्शन अंतरगत निर्मित इस फिल्म का नाम था मनो कामना जिसमें राज किरन और मधु कपूर भी थे असल में कलपना ने कब भी नहीं सोचा था कि वो अभी नेतरी बनेगी पर राज्ष्री जैसे बड़े निर्माता को कौन मना करता महभूब स्टूडियो में शूटिंग के दौरान देवानन साहाब ने कलपना को देखा और उन्हें कहा बेरे फिल्म में डांस करूगी इतने बड़े सूपर स्टार द्वारा ओफर मिलना ये कलपना के लिए बहुत बड़ी बात थी उनके खोशी का ठिकाना ही नहीं था पर मनुकामना के अन्य कलाकारों ने ओफर ठुकराने को कहा क्योंकि उनका कहना था कि एक फिल्म में तुम हिरोईन हो और एक फिल्म में मामुली डांसर रहोगी जो तुम्हारे करियर के लिए ठीक नहीं रहेगा पर कलपना ने इन बातों को नजर अंदाज करते हुए कहा मुझे मनुकामना फिल्म किस्मत से मिली है अभी नेत्री बनना भी कहा थे था देवानन से उन्हें जो फिल्म मिली वो 1980 की लूट मार फिल्म थी बॉक्स ओफिस पर ये फिल्म भले ही औसत रूप में चली पर फिल्म के गाने बड़े हिट हुए खास तोर पर कलपना अयर पर फिल्माया गया गीत जब छाए मिरा जादू काफी लोग प्रिय हुआ इस गाने के बड़ुलत उन्हें कैब्रे डांसर के रूप में पहचान मिली लूट मार के बाद कुद्रत, प्यार दुश्मन, बंबई का महाराजा, साजन की सहिली इन फिल्मों को उन्होंने चार दिन के अंदर साइन के और यहीं से सही माइनों में उनका फिल्मी जीवन शुरू हुआ कोई यहाँ नाचे नाचे, हरी ओम हरी, संभा हो, तु मुझे जान से भी प्यारा है तुम्हारा प्यार चाहिए मुझे जीने के लिए इन सभी गीतों के लिए आज भी कल्पना अयर जानी जाती है अपने नीजी जीवन में वो समय के प्रती हमेशा इमानदार रही सटे पर सटा फिल्म के शूटिंग के लिए सभी को पांच बजे सेट पर पहुंचना होता था पर केवल अमिताब और कल्पना समय से पहले पहुंचा करते थे अपने जीवन में असी से भी ज्यादा फिल्में कल्पना जीने किये हैं और लगभग काफी मशूर टीवी सीरियल्स के जरिये वो लोगों का मनोरंजन करती रही बनेगी अपनी बात 1993, जुनून 1995, चंद्रकांता जैसे सू प्रसिद्ध सीरियल में वो हमें दिखती है 90 के दशक का चंद्रकांता सीरियल में वो नेगिटिव किरदार में थी कलपना अयर ऐसी अभिनेतरी रही हैं जो ये बात मानती हैं कि उनके किस्मत ने उन्हें बहुत साथ दिया है पर कड़ी मेहनत के बदौलत उन्होंने मुकाम हासल किया था उनके परसनल जीवन पर रुख किया जाए तो ये बात सब जानते हैं कि वो आजीवन कुआरी हैं फिल्मे दिहासकारों का मानना है कि कलपना अपने बहन के छोटे बेटे को लेकर शूटिंग सेट पर आती थी तब लोगों को लगता था कि ये उनकी और अभीनेता अमजद खान की संतान है फिल्मे गलियारों में ये बात भी काफी मशूर है कि कलपना अयर और अमजद खान में प्रेम संबंध थे पर कलपना जी ने कभी इस पर खुल कर बात नहीं की है अमजद खान के शादी के बाद कलपना दुबाई गई वहाँ वो होटेल्स के रिलेटेड बिजनस करने लगी पर आज कलपना जी 65 साल की हो चुकी है और मुंबई में अपने परिवार के साथ आनदित जीवन बता रही है तो मैं थी आपकी अनामिका मेरी सुनाई हुई कहानी आपको कैसी लगी ये हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा और हमारे चैनल बयोग्रफी आन्ड रियल लाइफ स्टोरीज को सब्सक्राइब करना न भूले नमस्कार